गाइज जिम्बाब्वे और India के बीच जो last and final T twenty मतलब फिफ्थ टी ट्वेंटी मैच जो कि खेले जाने वाला है, मतलब guys ZIM vs IND के बीच जो फिफ्थ टी ट्वेंटी मैच खेला जाएगा उसके बारे में गाइज मैं आपको इस वीडियो में डिटेल प्रेडिक्शन देने वाला हूँ। देखिए गाइज India ऑलरेडी सीरीज को विन कर चुका है। अब ये वाली इस मैच को भी India जीत कर कहीं ना कहीं अब नेक्स्ट सीरीज की तरफ बढ़ेगा जो कि श्रीलंका के साथ होने वाली है। अब गाइज लास्ट मैच में आप सभी भाइयों ने बहुत ही अच्छी विनिंग की होगी, क्योंकि मैंने आपको क्लियरली बोला था कि भाई जो जो प्लेयर मैंने आपको बताए थे ना, उन सभी प्लेयर्स ने काफी अच्छा परफॉर्मेंस करके दिया। अब देखिए फिफ्थ टी ट्वेंटी मैच में सबसे बड़ा कंफ्यूजन होगा आप लोगों के लिए कि भाई कौन से प्लेयर ऐसा है जिसको कप्तान वाइस कप्तान बनाया जाए, क्योंकि कप्तान वाइस कप्तान पे गाइस काफी हद तक मैच डिपेंड करता है, क्योंकि अब प्लेयर्स के बारे में अब लगभग सभी को पता लग चुका है। और साथ में आपको ये भी पता करना होगा कि इस वाले मैच में जिम्बाब्वे की तरफ से ऐसे कौन से प्लेयर्स हैं जो आपको पिक करने हैं। इसलिए वीडियो को गाइस स्टार्टिंग से लास्ट तक आप वॉच करोगे ना, तो जैसी विनिंग आपको फोर्थ टी ट्वेंटी मैच में है ना, उससे भी जबरदस्त विनिंग इस फाइनल टी ट्वेंटी मैच में हो जाएगी। और साथ में आपको बता दूं जिम्बाब्वे के गए दो प्लेयर ऐसे जो लगभग बहुत कम लोगों ने पिक किया हुआ है, बट वो इस फाइनल टी ट्वेंटी मैच में अच्छा कर सकते हैं, और क्यों करेंगे वो भी गाइस आपको इस वीडियो में बताऊंगा। इसलिए कंप्लीट वीडियो देखना, कहीं भी स्किप मत करना, सारी इंफॉर्मेशन आपको मिल जाएगी। तो ZIM versus IND fifth T twenty match, venue guys पूरे पांचों टी ट्वेंटी मैच का सेम ही है, हरारे स्पोर्ट्स क्लब हरारे। और guys fourth T twenty match में मैंने आपको क्लियरली बोल दिया था कि भाई यशस्वी जायसवाल को ड्रॉप करने की गलती बिल्कुल भी मत करना, क्योंकि बहुत ही अटैकिंग मोड पे खेल रहा है और जिस तरीके से उसने बैटिंग की थी आपने देखा था, मैच को वन साइडेड कर दिया। वहीं शुभमन गिल जो कि कप्तान है वो भी अब काफी अच्छी फॉर्म में आ चुके हैं। और सिकंदर रजा ने गाइस लास्ट मैच में ना अपनी बॉलिंग से प्रभाव नहीं डाल पाए, पर बैटिंग काफी अच्छी करी, वहां से आपको पॉइंट दिए। अब गाइस सबसे बड़ा प्रश्न उठता है कि क्या फिफ्थ टी ट्वेंटी मैच में भी इन तीनों प्लेयर्स को रखना चाहिए या फिर नहीं रखना चाहिए, और अगर अपन इन तीनों को नहीं रखते हैं तो भाई कौन से ऐसे प्लेयर्स हैं जो आपको इस वाले मैच में विन करा के देंगे। इसलिए कंप्लीट वीडियो देखना गाइस, मैं आपको फिर से बोल रहा हूं। और एक काम गाइस पक्का से कर लेना, मेरा guys sure expert support YouTube channel को अभी तक आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे गाइस सब्सक्राइब का बटन है, जाके पक्का से दबा दो, बेल आइकन के घंटे दबा के ऑल प्रेस कर दो, ताकि मैं जब भी वीडियो अपलोड करूं आपके पास नोटिफिकेशन आए और आप सबसे पहले आके वीडियो देख लो। इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। और दूसरा, आप मेरी guys four T twenty match की ना एक बार team देखना टेलीग्राम चैनल पे जाके, और किस तरीके से विनिंग हुई है वो भी देखना। आप खुद भी हैरान रह जाओगे कि बैक टू बैक वहाँ पे विनिंग्स हो रही है, और ऐसा नहीं है खाली India जिम्बाब्वे के मैच में हो रही है, लंका प्रीमियर लीग हो या कोई सी भी लीग हो। इसलिए पक्का से आप भी जाके मेरी बिल्कुल फ्री में team ले सकते हैं। और team लेने के लिए आपको क्या करना है, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में comment सेक्शन में मैंने लिंक पिन किया हुआ है मेरे Telegram channel sure expert support का। बस उस लिंक पे आप क्लिक करोगे आपको सीधा वो टेलीग्राम चैनल पे लेके आएगा, वहां पे ज्वाइन का बटन है, जाके दबा देना। फ्री में ज्वाइन होता है, कोई चार्ज नहीं है, इसलिए पक्का से ज्वाइन कर लेना, कोई भी भाई मिस मत करना। अब बात आती है गाइस इस final fifth T twenty match में क्या प्लेइंग इलेवन जिम्बाब्वे और India की रहने वाली है, क्या India इस वाले मैच में अपनी प्लेइंग इलेवन में कोई चेंज करेगा, वो अपन एक बार देखते हैं। अगर जिम्बाब्वे की तरफ से मैं बात करूं तो महादेवरा के साथ मरुमानी गाइज ओपन करेंगे। अभी फोर टी ट्वेंटी मैच में गाइज दोनों ने काफी अच्छी बैटिंग की है, तो क्या इस वाले मैच में भी अच्छा करेंगे, अपन आगे देखेंगे। Brian Bennett, Sikandar Raza, Jonathan Campbell, Dion Myers, Clive, Faraz Akram, Richard Ngarava, Blessing Muzarabani और टेंडाई चतारा। अब जिम्बाब्वे की तरफ से गई इस वाले मैच में ना बॉलिंग सेक्शन में दो बॉलर ऐसे हैं जो मुझे लग रहा है इस वाले मैच में अच्छा कर सकते हैं। तो कौन से बॉलर है उसके बारे में भी अपन आगे बात करने वाले हैं, इसलिए मैं हमेशा एक चीज आपको बोलूंगा, कंप्लीट वीडियो देखोगे तो आपको हमेशा अच्छा विनिंग हो सकता है, नहीं देखोगे तो फिर वो आपकी इच्छा है। India की प्लेइंग इलेवन की मैं बात करूं, यशस्वी जायसवाल के साथ शुभमन गिल आएंगे ओपन करने, इसके बाद अभिषेक शर्मा, ऋतुराज गायकवाड़, संजू सैमसन, फिर आएंगे रिंकू सिंह, शिवम दुबे, वॉशिंगटन सुंदर, रवि बिश्नोई, तुषार देशपांडे और खलील अहमद। India की तरफ से तुषार देशपांडे ने इस वाले मैच में कमबैक किया, एक विकेट भी निकाला। क्या बट क्या इस वाले मैच में आवेश खान खेलेंगे वो भी एक प्रश्न है, और क्या इस वाले मैच में कोई प्लेइंग इलेवन में चेंज होगा वो भी अपन देखने वाले। और साथ में गाइस कप्तान वाइस कप्तान है ना, इस मैच में ध्यान से पिक कर लेना, क्योंकि है ना team बनाना बड़ा आसान रहता है, आपको ऐसा आसान लगेगा इजीली team बन जाएगी, बट ऐसे मैच भाई बहुत कॉम्पिटिटिव होते हैं। अगर आपने एक प्लेयर भी गलत पिक किया तो आपकी रैंक खराब हो जाएगी, इसलिए ध्यान से team बनाना है, किसको बनाना है वो सब चीजें मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। अब बात आती है भाई India और जिम्बाब्वे की तरफ से फिफ्थ टी ट्वेंटी मैच में भाई ऐसे कौन से बॉलर्स है जो कंप्लीट ओवर्स डालेंगे और डेथ में बॉलिंग कराएंगे, मतलब पंद्रह से बीस वाला ओवर करने वाले हैं, वो देखते हैं। अगर मैं जिम्बाब्वे की तरफ से बात करूं तो ब्लेसिंग मुजरबानी, रिचर्ड एनगेवरा और सिकंदर रजा, ये गाइस तीन बॉलर ऐसे हैं जो मुझे लग रहा है इस वाले मैच में भी डेथ में बॉलिंग कराते हुए देख सकते हैं, पंद्रह से बीस वाले। और जो ज्यादा ओवर्स मिलेंगे ना वो बॉलर है रिचर्ड एनगेवरा, ब्लेसिंग मुजरबानी, सिकंदर रजा और फराज अकरम। मुझे इस वाले मैच में ऐसा लग रहा है कि रिचर्ड एनगेवरा शायद ना खेले, क्योंकि इनकी team में एक से दो बॉलर ऐसे हैं जो अभी भी बेंच पे है, शायद वो इस वाले मैच में खेल सकते हैं। और जो रिमेनिंग ओवर है ना जो बच जाएंगे वो कराएंगे ब्रायन बेनेट और टेंडाई चतारा।
India की तरफ से देखें तो खलील अहमद, रवि बिश्नोई और वॉशिंगटन सुंदर, ये तीनों आपको कंप्लीट ओवर्स कराते हुए दिखेंगे। और जो रिमेनिंग ओवर है वो कराएंगे तुषार देशपांडे, अभिषेक शर्मा और शिवम दुबे। अब फोर टी ट्वेंटी मैच में तो गाइस सरप्राइज हुए थे अपन सभी कि शिवम दुबे ने भी बॉलिंग कराई थी और अभिषेक शर्मा ने भी बॉलिंग कराई थी और दोनों को विकेट भी मिले। तो क्या इस वाले मैच में इंपॉर्टेंट बनेंगे? क्योंकि शिवम दुबे को अभी तक बैटिंग का तो मौका मिला नहीं, अगर रखना है तो as a bowling point of view से रखना है। और अगर मैं डेथ के ओवर्स की बात करूं तो वो कराएंगे खलील अहमद, रवि बिश्नोई और तुषार देशपांडे। तो भाई ये ZIM vs IND का जो फिफ्थ टी ट्वेंटी मैच है ना, इसमें भाई बॉलर्स को ध्यान से पिक कर लेना और जो बॉलर मैं बताऊं ना उनको रख लेना, क्योंकि अभी तक जितने लोग मेरे साथ टेलीग्राम पे जुड़े हुए हैं ना सब अच्छे विनिंग कर रहे हैं और जो वीडियो देख रहे हैं वो भी अच्छे विनिंग कर रहे हैं। अब आप क्या करते हो, आधा अधूरा वीडियो देखते हो, वहीं आपकी विनिंग मिस होती है, इसलिए पक्का से पूरा वीडियो वॉच किया करो। अब मैं यहाँ की अगर मैं पिच रिपोर्ट की बात करूं तो देखिए यहाँ का पिच रिपोर्ट है ना पूरा India पे मैटर करता है कि India कब खेल रहा है। अगर India पहले बैट करेगा तो आराम से 200 प्लस बन सकते हैं। अगर India बाद में बैट करेगा तो आपने देखा जिम्बाब्वे कितनी मुश्किल से रन बना के आया था और India ने एक विकेट भी नहीं खोया और आराम से इस स्कोर को चेस कर लिया। इसलिए गाइस मैं कह रहा हूं कि पिच रिपोर्ट ज्यादा मैटर नहीं करेगा, डिपेंड करता है India कब खेलने वाला है और अब जिस अंदाज में खेल रहा है ना बहुत ज्यादा कॉन्फिडेंट लग रहा है। तो मुझे नहीं लगता इस फाइनल टी ट्वेंटी मैच में भी कुछ जिम्बाब्वे को स्पेस मिलेगा। अगर मिल जाता है तो बहुत बड़ी बात होगी, पर मुझे chance काफी कम लग रहे हैं। और यहां पर देखिए गाइस जब है ना, देखिए अभी तक जो तीन मैच हुए ना लास्ट वाले, तीनों मैच India ने वन साइडेड तरीके से जीते हैं। सात जुलाई को मैच हुआ था India जिम्बाब्वे के बीच, India ने दो सौ चौंतीस बनाए, जिम्बाब्वे एक सौ चौंतीस पे ऑल आउट हो गया। और इस वाले मैच में पेसर्स को सात विकेट मिले थे, स्पिनर्स को चार विकेट मिले। इसके बाद दस जुलाई को मैच हुआ India जिम्बाब्वे के बीच, India ने एक सौ बयासी बनाए, जिम्बाब्वे एक सौ उनसठ ही बना पाया। इस वाले मैच में पेसर्स को पांच, स्पिनर्स को पांच विकेट मिले। और अभी लास्ट मैच जो अभी हुआ है तेरह जुलाई को जिम्बाब्वे और India के बीच, जिम्बाब्वे ने बनाए एक सौ बावन और India ने एक सौ छप्पन बना दिए बिना विकेट खोए। और जायसवाल भाई पूरे अभिषेक शर्मा के हाथ में आ चुके हैं, उतने अटैकिंग अंदाज में खेल रहा है, कहीं रहम करने के मूड में नहीं है। और इस वाले मैच में भी पेसर्स को चार, स्पिनर्स को दो विकेट मिले। तो देखिए गाइस काफी हद तक मैच मैटर करेगा टॉस पे कि India कब खेल रहा है, पहले खेल रहा है या बाद में खेल रहा है, उसी अकॉर्डिंग अपन प्लेयर सेलेक्ट करेंगे। बट इस वाले मैच में गई दो से तीन प्लेयर मैं आपको ऐसे बताऊंगा, उनको पक्का से रख लेना, वो डिफरेंशियल बन सकते हैं। तो अगर आप इस वाले मैच में विनिंग करने की सोच रहे हो तो अभी आपको पता लगेगा कौन से प्लेयर आपको विन करा सकते हैं। इसके अलावा गाइस देखिए इस फाइनल टी ट्वेंटी मैच में भी अगर आपने अभी तक मेगा ग्रैंड लीग जीतने का सपना पूरा नहीं किया तो आप कर सकते हो भाई। और कैसे कर सकते हो उसके लिए आपको My11Circle ऐप को डाउनलोड करना पड़ेगा। कैसे डाउनलोड होगा भाई, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में comment सेक्शन में मैंने टॉप पे लिंक पिन किया हुआ है, वहाँ से जाकर आपको उस पर क्लिक करना है, ऐप डाउनलोड हो जाएगी। और डाउनलोड होने के एक घंटे के अंदर अंदर अगर आप मेगा ग्रैंड लीग ज्वाइन करते हो तो एक चमत्कार होगा। और चमत्कार क्या होगा कि जो 49 रुपीस की मेगा ग्रैंड लीग आपको दिख रही थी, जहाँ पे एक team ज्वाइन करने के आपको 49 देने पड़ रहे थे, वो काम आपका हो जाएगा केवल एक रुपए में। केवल एक रुपए में आप ज्वाइन कर सकते हो। बस आपको क्या करना है, स्पेशल लिंक से जाके ऐप को डाउनलोड करना है, जो डिस्क्रिप्शन और comment पे मैंने दिया हुआ है। और गाइज इसमें भी आपको तीन team का ऑफर मिल रहा है, मतलब आप देख सकते हैं तीन team, मतलब जो काम आपका एक सौ पचास रुपए में होता वो काम आपका तीन रुपए में हो जाएगा। तो मेरे भाई ऑफर का फायदा उठा लो। और इसमें एक सबसे बड़ा ट्विस्ट क्या है कि नए यूजर्स के लिए ऑफर है, तो अगर आपने पहले से डाउनलोड कर रखा है तो परेशान मत होना, अपने फ्रेंड रिलेटिव उनका मोबाइल उठाइए, उससे जाके रजिस्टर करके ज्वाइन करिए, बट पक्का से ज्वाइन कर लेना, कोई भी भाई मिस मत करना। डिस्क्रिप्शन में और comment पे लिंक दिया हुआ है, वहाँ से जाके। और इसके अलावा यहाँ पे देखिए फर्स्ट प्राइज आपको एसयूवी कार जीतने का मौका मिल सकता है, जो कि मेगा ग्रैंड लीग का फर्स्ट प्राइज है। और ये तो फर्स्ट प्राइज है, नीचे बहुत सारे प्राइजेस है। और साथ में जैसे ही आप डाउनलोड करोगे पंद्रह सौ रुपए का बोनस मिल जाएगा। और गाइस जब यहाँ पे आप अपना पहला डिपॉजिट मारो ना, तब मेरा कोड जरूर डाल देना। और कोड क्या है, एक्सपर्ट तेईस, E X P E R T तेईस, ये वाला कोड डालोगे जब भी आपको ट्वेंटी परसेंट एक्स्ट्रा कैश मिलेगा। मतलब आपने सौ रुपए डिपॉजिट किया तो आपको सीधे मिलेंगे बारह सौ रुपए, दो सौ रुपए एक्स्ट्रा कैश है जो कि यूटिलाइज होगा। तो फायदा उठा लेना, जब भी डिपॉजिट मारो तब एक्सपर्ट तेईस कोड यूज करना है, कोई भाई मिस मत करना, पक्का इस ऑफर का फायदा उठा लेना। But My11Circle app पे गाइस थोड़ा सा वित्तीय जोखिम इंक्लूड है, कृपया अपनी रिस्क पर खेले, संभल के खेले। अब सबसे बड़ा पॉइंट आता है कि आज के इस फिफ्थ टी ट्वेंटी मैच में भाई कौन से ऐसे प्लेयर्स है जो आपको पिक करने हैं, तो ध्यान से देखिए इस वीडियो को, सब समझ में आएगा। सबसे पहले विकेट कीपर सेक्शन में दो नाम है, क्लाइव है और मरुमानी है। क्लाइव आपको मिडिल ऑर्डर में खेलता हुआ दिखेगा और मुझे ये काफी डिसेंट बैटर लगता है भाई, जब भी इसकी बैटिंग आती है ना रन जरूर बनाता है। अभी लास्ट मैच में भी आप देखिए सात रन बना के आ रहा है, उससे पहले सैंतीस, और चार मैच खेल चुका है, सेवेंटी थ्री रन बना चुका है India के अगेंस्ट। और वहीं मरुमानी की बात करें भाई, बत्तीस रन की बहुत ही अच्छी बैटिंग की थी, बट मुझे लग रहा है इस वाले मैच में हो सकता है जल्दी आउट हो जाए। और संजू सैमसन की तो देखिए अभी तक बैटिंग ही नहीं आई है, आई भी है तो बहुत कम आई है। तो अगर India इस वाले मैच में पहले बैट करता है या फर्स्ट बैट पे आता है तो फिर भी मैं आपको बोलूँगा संजू सैमसन को रखना, अदरवाइज आपके लिए जो डिसेंट पिक है ना वो मरुमानी या क्लाइव में सही है। और इन दोनों में भी अगर आपको कंफ्यूजन हो रहा है तो मैं आपको बोलूँगा क्लाइव के साथ जो है, क्लाइव कहीं ना कहीं एक डिसेंट बैटर है, अच्छी बैटिंग कर सकता है मिडिल ऑर्डर में आके, तो डेफिनेटली आप इस पे भरोसा कर सकते हो।
जिम्बाब्वे की बैटिंग सेक्शन में देखिए, मैंने आपको फोर टी ट्वेंटी मैच में भी बोला था कि एक इनका जो बैटर है वो काफी अच्छा कर रहा है, जिसका नाम है वेस्ली महादेवरा, ओपन करेगा। और ये भाई अभी तक चार मैचों में नब्बे रन बना चुका है और अभी लास्ट मैच में भी पच्चीस रन बना के आ रहा है, उससे पहले एक, उससे पहले तैयलीस। तो कहीं ना कहीं काफी डिसेंट बैटर बनता जा रहा है, इस पे आप जरूर फोकस करिए क्योंकि क्वालिटी बैटर है, रन बना के दे रहा है। इसके अलावा कैंपेबल तो भाई अभी तक कुछ खास नहीं कर पाया, चार मैच में इसको मौका मिला है, केवल चौदह रन बनाए और लास्ट तीन मैचों में तीन एक दस। और यहाँ पे अगर आप देखोगे डियॉन मायर्स से, जिसने अभी थर्ड टी ट्वेंटी मैच में सिक्सटी फाइव बनाए थे, बट उसके बाद बारह ही बना पाया। तो यहाँ पर देखिए, अगर आप ग्रैंड लीग खेल रहे हो My11Circle ऐप पे, जहाँ पे तीन टीम आप बना सकते हो एक रुपए में जाके, तो वहां पर आप इनको यूज करिए डियॉन मायर्स को, क्लाइव कैंप, कैंपेबल को, क्योंकि ग्रैंड लीग में हो सकता है ये इस वाले मैच में अच्छा करे, आपके रैंक ऊपर आ जाए। अदरवाइज जो बेटर पिक है वो है वेस्ली महादेवरा, इसके साथ आप डेफिनेटली जाइए, ये क्वालिटी बैटर है, आपको रन बना के दे रहा है और पॉइंट भी स्कोर करा के दे रहा है। बाकी दो बॉलर है उनको पक्का रख लेना आज के मैच में, कौन से अभी मैं आपको बताऊंगा। इसके अलावा अगर मैं India की बैटिंग सेक्शन की बात करूं तो भाई मैंने आपको थर्ड टी ट्वेंटी मैच में भी बोला, फोर्थ टी ट्वेंटी में और फाइनल टी ट्वेंटी में भी बोलूंगा कि India के ऊपर के भाई सारे बैटर रख लो, क्योंकि सब अटैकिंग अंदाज खेलने के मूड में है। शुभमन गिल जो कि कप्तान है ओपन करेगा और अभी तक देखिए बावन का एवरेज आ चुका है इस वाले वेन्यू पर और जिम्बाब्वे के अगेंस्ट। और लास्ट मैच में अट्ठावन, उससे पहले छियासठ। यशस्वी जायसवाल ओपन करेगा, भाई जबरदस्त मूड में आया है, वर्ल्ड कप में स्क्वाड का हिस्सा था बट प्लेइंग इलेवन में मौका नहीं मिला, तो उसका बड़ा सब निकाल रहा है, कंटिन्यू रन बना रहा है भाई 93, 36 और दो मैच खेल चुका है, एक सौ उनतीस रन बना चुका है। तो ये रोहित शर्मा के जो टी ट्वेंटी वाला स्पेस है ना, वो कहीं ना कहीं कैप्चर करने की कोशिश हो रही है, क्योंकि ओपनिंग स्लॉट बड़ा खतरनाक हो चुका है India का। अब कौन जाएगा टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में आगे जाके, कौन आएगा, देखने वाली बात है, बट सब अटैकिंग खेल रहे हैं। ऋतुराज गायकवाड़ नंबर चार पे खेलेगा, लास्ट मैच में मौका नहीं मिला, बैटिंग ही नहीं आई, बट उससे पहले 49, 77। और रिंकू सिंह की तो देखिए मैं आपको बता दूं, अगर India पहले बैट करे तो ही रिंकू सिंह को रखिए, India सेकंड बैट करे तो मुझे नहीं लगता उतनी पॉसिबिलिटी है कि बैटिंग आएगी, रन बनेंगे, chance कम लग रहे हैं। तो यहाँ पर जो आपके लिए तीन बैटर है उनको डेफिनेटली team में रखना है। कौन कौन से? शुभमन गिल डेफिनेटली रख लेना, वाई जायसवाल डेफिनेटली रख लेना और ऋतुराज गायकवाड़, ये तीनों प्लेयर तो रख लेना, चाहे India पहले खेले बाद में खेले कोई मैटर नहीं करता, इनको रखना पड़ेगा। और अगर ये फेल्ड होते हैं तो इस वाले मैच में तो कहीं ना कहीं जिम्बाब्वे फिर कमबैक करेगा, तो फिर उसमें आपको My11Circle ऐप पे वो team बनानी पड़ेगी मेगा ग्रैंड लीग की, जहां पर थोड़ा जिम्बाब्वे को आपको फेवरेट करके चलना है, पर इसकी संभावना मुझे कम लग रही है। तो आप ये तीन प्लेयर डेफिनेटली रख ले।
ऑलराउंडर सेक्शन में जिम्बाब्वे की तरफ से देखिए तीन नाम है, सिकंदर रजा, फराज अकरम और ब्रायन बेनेट। ब्रायन बेनेट देखिए स्टार्टिंग मैच में काफी अच्छा करा, बट अभी दो तीन मैच से अब ये फॉर्म खो चुका है, ना तो रन बन रहे और बॉलिंग तो वैसे भी कोई खास करता नहीं था। और अभी तक लास्ट तीन मैचों में आप देखिए छब्बीस चार नौ, तो जो सिलेक्शन परसेंटेज इसका जो बहुत हाई था वो अब थोड़ा लो होने लगा है क्योंकि कम लोग पिक कर रहे हैं। और आप देखिए सात मैच में केवल 89 रन बनाए, विकेट भी आप देखिए केवल दो ही मिले, और India के अगेंस्ट चार मैच में इसको केवल एक ही विकेट मिला है। तो एज ए बॉलर तो ये बिल्कुल अच्छा नहीं है, एज ए बैट्समैन आप रख सकते हो। सिकंदर रजा को डेफिनेटली अपन पिक करके चलेंगे क्योंकि आपको बैटिंग बॉलिंग दोनों साइड से कंट्रीब्यूट करके देता है और team का सबसे सीनियर बैटर है और कप्तान भी है। और लास्ट तीन मैचों में 46, 15 रन, दो विकेट, चार रन। और फराज अकरम मेरे हिसाब से कुछ खास कर नहीं रहा, तो यहाँ पर आपको ज्यादा कंफ्यूज होना नहीं है। ऑलराउंडर सेक्शन में जो बेस्ट पिक है वो है सिकंदर रजा, इसको आप डेफिनेटली रख लेना। ब्रायन बेनेट को आप रखना चाहते हो, मैं कोई दिक्कत नहीं है, आप लेके आ सकते हो, पर ग्रैंड लीग में, स्मॉल लीग में नहीं रखना। वहीं मैं India की तरफ से बात करूं तो देखिए India की तरफ से तीन नाम है, वॉशिंगटन सुंदर, शिवम दुबे और अभिषेक शर्मा। देखिए गाइस मैं आपको फिर से बोलूंगा, अभिषेक शर्मा और वॉशिंगटन सुंदर ये ही दो डिसेंट पिक है, क्योंकि शिवम दुबे को एज ए बॉलर ही आप रखिए, एज ए बैट्समैन मुझे नहीं लगता इसकी बैटिंग आ रही है क्योंकि बहुत नीचे बैटिंग कर रहा है। बाकी अभिषेक शर्मा आप देखिए लास्ट तीन मैच में सौ रन प्लस एक विकेट, अभी लास्ट मैच में विकेट भी निकाल के गया है जो कि ओपनिंग साझेदारी को तोड़ा था, जो कि खतरनाक होती जा रही थी। और वॉशिंगटन सुंदर लास्ट तीन मैचों में अब तक पांच विकेट है और अभी तक जिम्बाब्वे और वेन्यू पे चार मैचों में सात विकेट ले जा चुका है। तो यहाँ पर ये दो प्लेयर आपके लिए काफी अच्छे रहेंगे, अभिषेक शर्मा और वॉशिंगटन सुंदर, डेफिनेटली रख लेना, काफी अच्छा पिक लग रहा है, जरूर आप अपनी team में लेके आ सकते हो। अब बात आती है भाई जिम्बाब्वे की बॉलिंग सिलेक्शन की। अब मैंने आपको बोला था वीडियो के स्टार्टिंग में कि दो बॉलर ऐसे हैं जो जिसके बारे में मैं आपको बोलूंगा डेफिनेटली रख लेना। वो दो नाम है, एक तो ब्लेसिंग मुजरबानी, ये मुझे ऐसा लग रहा है कि इस वाले मैच में अच्छा कर सकता है क्योंकि कहीं ना कहीं इसको पूरी सीरीज में विकेट मिले अगर आप लास्ट मैच को छोड़ दो। उससे पहले दो विकेट, उससे पहले एक विकेट, इस मैदान पे 18 मैच 19 विकेट है और India के अगेंस्ट पांच मैच पांच विकेट है। तो कहीं ना कहीं एक अच्छा बॉलर है, डेथ में बॉलिंग करता है, डेफिनेटली बढ़िया है। टेंडाई चतारा केवल पहले मैच में चला है, उसके बाद पूरी तरीके से फ्लॉप हो गया है, कुछ खास नहीं कर रहा। और एन गेवरा को भी देखिए लास्ट दो मैचों से कोई विकेट नहीं मिला है। तो यहाँ पर जो आपके लिए सबसे बढ़िया बॉलर है वो है ब्लेसिंग मुजरबानी, इसको आप डेफिनेटली पिक करके चल सकते हो, अगर आपको रखना है तो आप डेफिनेटली रख सकते हो। बाकी India की तरफ से तो देखिए तीनों ही बॉलर्स रख लेना, तीनों ही डिसेंट लग रहे हैं, चाहे वो रवि बिश्नोई हो, खलील अहमद हो या तुषार हो, आवेश हो, जो भी खेलेगा, जो भी खेल रहा है भाई विकेट निकाल रहा है। India की तरफ से कोई भी बॉलर है, हो सकता है मुकेश कुमार इस वाले मैच में खेले। बाकी रवि बिश्नोई को लास्ट दो मैचों से विकेट नहीं मिल रहे, बट काफी डिसेंट बॉलर है। खलील अहमद लास्ट दो मैचों में तीन विकेट और तुषार देशपांडे को भी एक विकेट मिला है। थोड़ा सा बॉलिंग पॉइंट ऑफ व्यू से देखोगे तो उतना अच्छा गया नहीं फोर टी ट्वेंटी मैच, बॉलर्स को उतने विकेट्स मिले नहीं, पर इस वाले मैच में मुझे लग रहा है कमबैक करेंगे। तीनों को आप रख सकते हो, कहीं ना कहीं क्वालिटी बॉलर है। प्लेयर बैटल की बात कर लेते हैं भाई। अगर आवेश खान खेलता है तो सिकंदर रजा के लिए मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि आवेश खान खेला नहीं था इस वाले मैच में, इसलिए रन बन गए। बाकी आवेश खान सत्रह बॉलों पे दो बार आउट कर चुका है रजा को, अगर ये आता है तो रजा कहीं ना कहीं रन बनाने में मुश्किल होगी। और महादेवरा को रवि बिश्नोई पंद्रह बॉलों पे दो बार कर चुका है, तो ये बैटर आप देख सकते हैं कहीं ना कहीं इनको फंसाता हुआ दिख रहा है। जिम्बाब्वे क्या इस वाले मैच में कोई चेंज करेगा? देखिए इनोसेंट काइया मुझे लगता नहीं है, मिल्टन शुम्बा आएंगे नहीं, वेलिंगटन मसकज़ादा मुझे लगता नहीं आएंगे। और यहाँ पे ल्यूक जोंगवी डेफिनेटली खेल सकता है, क्वालिटी फास्ट बॉलर है। अगर ये टेंडाई चतारा या एनगेवरा को ड्रॉप करते हैं तो उनकी जगह जोंगवी आएगा। और मैंने आपको बोला था ये इसका सिलेक्शन परसेंटेज बहुत लो दिखेगा अगर ये खेलता है, बट ये अच्छा पिक हो सकता है क्योंकि क्वालिटी बॉलर है, विकेट निकाल के देगा, साथ में रन भी बना सकता है। आपने देखा तैंतीस रन बनाए। और यहाँ पे ब्रैंडन मायोटा है। India की तरफ से तो मुझे लगता नहीं है केवल बॉलिंग सिलेक्शन में ही कोई चेंज हो सकता है। आवेश खान, मुकेश कुमार को बुलाया जा सकता है, बाकी किसी को भी खिला लो, India आराम से इस वाले मैच को जीत जाएगा, कहीं कोई दिक्कत नहीं आने वाली। अब बात आती है भाई आज के मैच की फाइनल टीम की। उससे पहले अगर आपने अभी तक मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लो भाई, वीडियो बहुत सारे मिल जाएंगे बट क्वालिटी के साथ बेस्ट इंफॉर्मेशन बहुत कम चैनल शेयर करते हैं, इसलिए उन चैनल्स पे जरूर भरोसा रखें जो आपके को क्वालिटी प्रोवाइड करेंगे, जो आपको बेस्ट इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करें। और साथ में इस वीडियो को पक्का से लाइक कर देना और टेलीग्राम चैनल पक्का ज्वाइन कर लो भाई, मैं खुद एक्टिव हूँ अभी इस टाइम पर और डेली आपको टीम्स पोस्ट कर रहा हूँ और खुद बना के पोस्ट कर रहा हूँ, इसलिए भरोसा करना, जरूर ज्वाइन कर ले डिस्क्रिप्शन और comment के लिंक से। क्या टीम बनाई है देखिए, विकेट कीपर में रखा है क्लाइव को, जो कि काफी अच्छा पिक है। बैटिंग में शुभमन गिल, यशस्वी जायसवाल और ऋतुराज गायकवाड़, ये तीन प्लेयर मैंने रखे हैं। मैंने आपको बोला था इनको मैं लेके आने वाला हूँ। सिकंदर रजा, अभिषेक शर्मा, वॉशिंगटन सुंदर और ब्रायन बेनेट को रखा है। बाकी ब्रायन बेनेट को आप यहाँ पे ड्रॉप कर सकते हैं। ब्रायन बेनेट की जगह आप या तो ब्लेसिंग मुजरबानी को रख लीजिए। मुजरबानी मेरे हिसाब से काफी अच्छा पिक है पहले नंबर पे, और दूसरा यहाँ पे वेस्ली महादेवरा को रख सकते हैं जो कि काफी अच्छे रन बना के दे रहा है। बॉलिंग सेक्शन में रवि बिश्नोई, खलील अहमद और तुषार देशपांडे। अब रही बात कप्तान वाइस कप्तान की, तो देखिए कप्तान वाइस कप्तान के लिए जो बेटर पिक है ना वो शुभमन गिल, जायसवाल और अभिषेक शर्मा या सिकंदर रजा, इन चार में से है। अब इनमें भी अगर आप टॉप देखो तो यहाँ पे रजा सबसे अच्छे पिक है, दूसरे पे अभिषेक शर्मा है जो कि बैटिंग बॉलिंग दोनों करके दे रहे हैं। बाकी आपके लिए मैंने दूसरी टीम भी बनाई है, वो भी आपको दिखा देता हूँ।
तो दूसरी team में देखिए मैंने थोड़ा सा बदलाव किया है। विकेट कीपर में रखा है संजू सैमसन को, अगर India पहले बैट करता है। शुभमन गिल, जायसवाल, ऋतुराज गायकवाड़, सिकंदर रजा, अभिषेक शर्मा, वॉशिंगटन सुंदर और वेस्ली महादेवरा, जो कि काफी अच्छा पिक है। रवि बिश्नोई, ब्लेसिंग मुजरबानी और खलील अहमद। तो ये वाली team भी आप यूज कर सकते हो। बाकी My11Circle ऐप के भाई इस ऑफर का जरूर फायदा उठा लेना। केवल 49 की मेगा आपको एक रुपए में मिल जाएगी। करना कुछ नहीं है, बस स्पेशल लिंक से जाके ऐप को डाउनलोड करना है, जो डिस्क्रिप्शन और comment पे मैंने टॉप पे दिया हुआ है। और एक घंटे के अंदर ज्वाइन कर लोगे तो 49 की मेगा एक रुपए में मिल जाएगी। मतलब जो काम आपका 150 में होता है वो काम आपका केवल तीन रुपए में हो जाएगा। तो पक्का से फायदा उठा लेना जिन्होंने नहीं उठाया। तो IND versus ZIM fifth T twenty match detail preview guys यहीं खत्म होता है। और आज के मैच का फ्री गिव अवे का प्रश्न है, कौन सा batsman fifth T twenty match में सबसे ज्यादा रन बना सकता है? आंसर आप comment सेक्शन में जाके दे सकते हैं। और गाइज मेरा वीडियो फुल इन्फॉर्मेटिव था, एजुकेशन पर्पस से था। जाते जाते वीडियो लाइक कर जाना, चैनल सब्सक्राइब कर जाना और ऐसे ही प्यार देते रहना। ठीक है भाइयों, आदाब, सत श्री अकाल और नमस्कार।